सीताराम बाजार में एक बिल्डिंग ध्वस्त हुई। रात का वक्त था, हादसा रात में हुआ, कोई वहां पर नहीं था और यही वजह है कि जान माल का नुकसान तो हुआ लेकिन जान का कोई नहीं हुआ। सबसे ज्यादा चौंकाने वाली बात यह है कि वो बिल्डिंग दरअसल डिमोलिशन का आदेश था 2015 में और अब तक 2021 आ गया, इतने साल बाद भी एमसीडी ने उसे डिमोलिश क्यों नहीं किया? और ऐसा सिर्फ वाकया एक जगह नहीं है, अलग अलग जगहों पर ऐसे वाकये हैं। वजीरपुर इलाके में भी ऐसी एक घटना हुई थी, रोहिणी में हुई थी। इन्हीं सब बातों पे बातचीत करने के लिए मेरे साथ जुड़े हैं नेता प्रतिपक्ष विकास गोयल जी। क्या कहेंगे आपकी, डिमोलिश तो हो जानी चाहिए थी 2015 में, अभी तक क्यों नहीं हुई? आप क्या मानते हैं इसके पीछे?
देखिए, पूरा खेल भ्रष्टाचार का है। आज ये पहला हादसा ऐसा नहीं है। आप पिछले 3, 4, 5 साल जब भी देखोगे, हर एक महीने बाद, 2 महीने बाद ऐसे हादसे होते हैं। उसके बाद एक जांच बैठाई जाती है, होता कुछ नहीं है, उसके बाद फिर मामला दब जाता है, फिर कोई हादसा होता है, फिर किसी की जान चली जाती है। लेकिन इसके पीछे सारा खेल भ्रष्टाचार का है। जो कल सीताराम बाजार में बिल्डिंग गिरी, उसको 2015 में वैकेंट नोटिस गया हुआ है, वो डेंजरस बिल्डिंग की लिस्ट में है। आज 2021 आ गया, अभी तक क्या इंतजार कर रहे थे? गिरने का तो इंतजार कर रहे थे, कल गिर गई वो।
हम्म
ये तो भगवान का शुक्र है कि कोई हादसा नहीं हुआ, तो नहीं तो कुछ भी हो सकता था वहां पे।
हम्म हम्म
इसी तरह जो परसों मलकागंज में बिल्डिंग गिरी, अब वहां पर जब वहां के स्थानीय पार्षदों ने लिखकर शिकायत दे रखी है 2 तारीख को, उसके बाद भी कोई कार्रवाई नहीं।
हम्म हम्म
इसका मतलब सबको पता है कि वहां पे अवैध निर्माण हो रहा है, वहां पे गलत काम हो रहा है, लेकिन उसके बाद भी कोई कार्रवाई नहीं की जा रही।
हम्म
तो ये सब भ्रष्टाचार का खेल है। ये डेंजरस बिल्डिंग के नाम पर पैसे का मोटा लेन देन हो रहा है। ये वैकेंट करने का नोटिस देते हैं, उसके बाद उनसे पैसे लेकर जो भाजपा के नेता बैठे हैं अपनी जेब में डालकर बैठ जाते हैं, कोई कार्रवाई नहीं होती, जिसका खामियाजा जैसे परसों 2 मासूम बच्चों की जान चली गई, इस तरह लोगों को उठाना पड़ा।
हम्म हम्म।